हालो दोस्तों, मैं आपके सामने ऐसे मुणारी किताबों को लाया हूँ, जो आप सबों को जरुत है और हत से भी ज़्यादा जरुत है, कि ये किताब कहीं भी नहीं मिलता है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये किताब के बारे में स्यार करना चाहता हूँ, जितने भी आप लोग मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं उमीद करता हूँ आप लोग मेरे चैनल को सस्क्राइब किजिए और लाइक किजिए, सेर किजिए और जितने भी भाईबानों हैं, माता पिताओं हैं उन सबों के साथ सेर किजिए ताकि जो हमारा मकसद है वो पूरा हो सके इसलिए चलिए दोस्तों मैं शुरुआत करता हूँ शुरुआत करने से पहले मैं आप सबों को एक बार मेरी और से जोहार ठीक है आप लोग के सामने जो दीख रहा है तुंको दाड़ी अर्थत मुंदारी सब्द कोस या इंगलिस में कहेंगे मुंदारे डिक्सिनारी ये इसके लेखाग है स्वाडक्टर मन मस्सी मुंडू ये बहुत ही मेहनत ही है और इनको सहिती अकडेमी पुरुसकार से समयनित किया गया है इसलिए ये चीज आप लोग इस किताब को लिजिए और पढ़िए और इसमें क्या क्या चीज दिया हुआ है इसके बारे में आप सबको जानकारी मिलेगा अगर यादि आप लोग इस किताब को एकडम जरूर से जरूर चाहते हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपने मॉबैल नंबर, कॉंटेक्ट नंबर दूँगा उससे संपर्क कर मुझ से मिल सकते हैं और ये किताब ले सकते हैं ऐसा है दूसरा किताब आप सबों के सामने मैं दिखा रहा हूँ मुंडा चगर इतुन पुथी मुंडारी भासा सिखने की पुष्टक ये इसके लेखक है इसने इसको किस रूप से लिखे हैं वे आप लोग पढ़ेंगे तब ही समझ पाएंगे कि कैसा ये लिखा हुआ है इसलिए एक बार इस मुष्टक वे पढ़के देखिए इसमें क्या गुप्त चीज क्या सही चीज क्या लिखा हुआ है अधिक जानकारी दिया हुआ है इसलिए ये चीज किताब को भी आप पढ़कर देखिए और ये किताब मार्केड में उपलब्द नहीं है बस मेरे पास ये सब अभी है जिसको जरुरत है वे हमसे मिलकर ये पुष्टक ले सकते हैं ठीक है अगला किताब हम देखेंगे गिल बर कहानिया जो आप सबों को दिखा रहा हूँ गिल बर ये कहानि को इसके लिखक भी नभिन मंडो है इसको ये आप ले सकते हैं बजार में उपलब्द नहीं है हमसे ले सकते हैं इसका प्राइस तो किताब पर ही है लेकिन मैं इनका प्राइस तो नहीं बता सकता हूँ इसलिए आप लोग ले कर देखिए उसके बाद चवता पुस्तक को देखिए इनको भी आप ले सकते हैं अईसे ही पच्छाँ बुक आ रही है लेका का निरल कौन गाड़ी ये लिखा है बिर्षा मुंडा एक सोतंतर तस सेनानी के बारे में जो बिर्षा कैसा सेनानी था उसके बारे में ये लिखे हैं उसके बाद चवता पुस्तक है रेपाइंड प्लंडर लुटमार इनका लेखा का है पी एन एस सुरीन इसको भी आप लोग ये हिंदी में है ये भी आप लोग पढ़े कर देखिए उसके बाद सत्वत पुस्तक है इस्पिक मुंडारी पार्ट वन इसको भी आप ले सकते हैं ये हमारे पास उपलब्द है और किसी के पास भी उपलब्द अभी नहीं है क्योंकि ये बजार में किताब खतम हो गई है अभी छपाई नहीं हुई है इसलिए आप लोग जिनको भी जरूरी है मुदारी डिक्सिनारी से लेकर इस्पिक मुदारी तक जितने भी पुस्तक आप लोगों को जरूरी है वो आप ले सकते हैं और इनके जारी और भी है क्या है? सुत्यमबागड है पत्रिका है इस सब आप लोग ले सकते हैं ठीक इतना जानकारी के लिए आप समय देने के लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे इस चैनल को चाहिस में जो जानकारी है देश को देखकर आप बहुत कुछ जान गए और बहुत कुछ नहीं जाने है इसलिए ठीक है मैं इतना ही आप सबों से कहता हूँ और अप लोग अन्रोद है कि मेरे चैनल को नहीं लाइक किये नहीं सियर किये नहीं सब्सक्राइब किये तो क्रिपाया मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए ताकि नाया नाया जो जानकारिया है उन सब को पुना लेके आओं और आप सबंग के साथ सेयर कर पाओं ठीक है ठीक है आप सबंग से मैं बिदाय लेता हूँ पुना जोहार